पुलिस ने बरामत किया है सुधिर कुमार सी ने जैनकारी देती ही बताया कि सिहानी के ठाना पुलिस ने साथी चूर गिरों के सदश कामिल और सुनार राचेस दुबे को गिरफदार किया है उन्होंने बताया कि गिरों के सदस्यों ने बीदे दिनों लोहिया नगर को दया नंद नगर में घरों को अपना निशाना बनाते हुए बड़ी चूरी के वर्दातों को अंजाम दिया था पुलिस ने इनके पास से चूरी की गई रखा में से 4 लाख रुपए वा लाखों रुपए कीमत के सोने चांदी के जेवरात बरामत किये हैं गिरप्ता चूरों के दो साथियों को दिल्ली पुलिस पहले से ही जेल भेच चुकी है वही आनचार की तलास पुलिस कर रही है SSP ने बताया कि इन दोगों द्वारा गाजिया वास साइथ अल्लाकल चीलों में दरजनों सोरी की वर्तातों को अंजाम दिया क्या है इनके पास से अभी और भी सोरी का समान बरामत किया जाना बाकी है पेसे गाजिया वास से सुनिल सर्मा के एक खाजर को है तो सब्सक्राइब करना को सिटाना नगर में द101 महीने के वर्स आप में यह तनन ने चोनी और पश्थए और इन चोरियों में काफी ऑख गए था इसके से सम्मंदित दो चोर थाना श्यानी गेट पुलिस दोरा गिरफतार किये गए हैं और इनके पास से काफी बड़ी मात्रा में कैश और जोयली बरामद हुई है इन तीनों चोरियों का इसके अधरी कुछ और समान भी बरामद हुआ है जो की अभी कनेक्ट किया जाना बाकी है क्योंकि इनके दोरा अन्य जगे भी चोरी की गई है इनके छे साथी और हैं जिसमें से दो साथी अभी इस बीच में दिल्ली जेल में जा चुके हैं और चार साथी की गरफतारी अभी शेश है उनकी घिश्तारी के उपरांद जो और अन्यों चोरिया हैं जहां जहां इन्होंने की होगी उसका खुलासा होगा इनके दुबारा एक कमरा दौलत पुरा में लिया हुआ था और ये बीच calming होते थे और सांइकckle से रहकी करते थे और सांइकल से रहती बंद घरों को आप प्रूस में चूरी का काम क्या करते थे देखे ये पहले पहले भी जेल जा चुके हैं और अब ये तीन चोरिया तो अभी खुली है और बाकी जो माल बरामद है वो कई चोरियों का लगता है और बहुत जल्दी इसमें बाकी लोग पकड़े जाएंगे तो शेश चोरियों के बारे में और पता चलिए अब देखे ये लगवा लगवा बीस लाग रुपए का जो कैश और माल है ये लगवा बीस लाग रुपए का और बड़ी सफलता स्यानी गेट पुलिस टीम की है खबरों में बने रहने के लिए बेल आइकॉन दबाएगे सब्सक्राइब कीजिए